नमस्कार दोस्तों, practice wallah यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, इस प्रकार के सवाल आपके एग्जाम में देखने को मिला होगा। इस प्रकार के सवाल को कैसे बनाते हैं, चलिए आज का वीडियो में देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एक कह रहा है कि किसी परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए टोनी को न्यूनतम 40% अंक प्राप्त करने चाहिए। उसे 120 अंक प्राप्त हुए और वह 30 अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया, तो पूर्णांक ज्ञात कीजिए। इस प्रकार के सवाल को बनाने के लिए जितना नंबर से वह अनुत्तीर्ण हुआ उतना नंबर दे करके उसको उत्तीर्ण करवा दीजिए। 120 अंक उसने पाया और वह 30 अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया, तो 30 अंक उसको दे करके पास करवा देंगे, तो कितना हो जाएगा 150। 30 अंक उसको दे देंगे तो 150 हो जाएगा। अब कह रहा है कि पूर्णांक ज्ञात कीजिए। पूर्णांक ज्ञात करने के लिए 150 बटा न्यूनतम उसको 40% अंक प्राप्त करने चाहिए, तो 150 बटा के 40 गुने के 100 कर देंगे। जो कटाने के बाद मेरा आंसर आएगा वही आंसर हो जाएगा पूर्णांक। तो कटाते हैं तो एक कट जाएगा आपको कितने मर्द में, ए जीरो से ए जीरो कट जाएगा, ई कट जाएगा कितने मर्द में, तो 25 मर्द में कट जाएगा। अब पच्चीस पचे पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस होता है, पाँच हो जाएगा, हाथ में बारह आएगा। अब पच्चीस एकम पच्चीस और बारह कितना हो जाएगा, तो पच्चीस और बारह सैंतीस हो जाएगा। तो पूर्णांक हम लोग का कितना निकल कर आया, तीन सौ पचहत्तर। तो पूर्णांक तीन सौ पचहत्तर होगा, ऑप्शन डी में है, तो ऑप्शन डी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों यह सवाल आपको एनटीपीसी 2021 में पूछा हुआ सवाल है। दोस्तों चलिए इसी प्रकार के और सवाल देखते हैं ताकि आपका कंसेप्ट पूरा क्लियर हो जाए। नेक्स्ट सवाल दो नंबर कह रहा है कि एक विद्यार्थी को परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए उसे 40% अंक प्राप्त करना आवश्यक है। उसे 70 अंक मिले और वह 20 अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया, तो पूर्णांक ज्ञात कीजिए। हम लोग क्या सीखे हैं कि जितने नंबर से वो अनुत्तीर्ण हुआ उतना नंबर दे करके उसको उत्तीर्ण करवा दीजिए। तो 70 अंक उसने पाया, 70 अंक पाया और उसे 20 अंक दे करके उसे हम उत्तीर्ण करवा देंगे, तो कितना हो जाएगा, 90 नंबर पर वह उत्तीर्ण हो जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, अब क्या करेंगे देखिए, अब यहाँ पर दिया है कि उत्तीर्ण होने के लिए उसे 40% अंक प्राप्त करना आवश्यक है। तो 90 बटा के हो जाएगा कितना, 40 हो जाएगा, गुने के 100 हो जाएगा। कटाने के बाद जो मेरा आंसर निकल कर आएगा वही पूर्णांक हो जाएगा। तो ए जीरो से ए जीरो कट जाएगा, ई कट जाएगा कितने मर्द में, तो 25 मर्द में, 25 चौका सौ होता है। और 25 नवा के कितना हो जाएगा, 25 नवा हो जाएगा 225। तो 225 हम लोगों का पूर्णांक निकल कर आया। तो 225 ऑप्शन डी में है, तो ऑप्शन डी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों यह भी सवाल आपको एनटीपीसी 2021 में पूछा हुआ सवाल है।
दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रकार के सवाल आएगा तो अब आपसे नहीं छूटेगा। फिर भी चलिए एक और सवाल हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट सवाल आपको तीन नंबर कह रहा है कि एक परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए 33% अंक की आवश्यकता होती है। एक विद्यार्थी को 210 अंक प्राप्त होते हैं और वह 21 अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है। तो परीक्षा में उत्तीर्ण यानी कि पूर्णांक ज्ञात कीजिए, परीक्षा में पूर्णांक ज्ञात कीजिए, परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए पूर्णांक ज्ञात कीजिए। एक आपको पूछ रहा है, तो हम लोग क्या सीखे हैं कि जितना अंक से वो अनुत्तीर्ण हुआ उतना नंबर दे करके उसको उत्तीर्ण करवा देंगे। तो उसने पाया कितना, 210 नंबर उसने पाया और 21 नंबर से अनुत्तीर्ण हो गया, तो 21 नंबर दे करके उसको उत्तीर्ण करवा देंगे। तो 21 नंबर उसको हम दे देंगे, तो कितना हो जाएगा, तो एक हो जाएगा, दो एक तीन हो जाएगा और दो एकम दो, दो सौ इकहत्तर नंबर पर वह उत्तीर्ण हो जाएगा। फिर क्वेश्चन कह रहा है कि उसे उत्तीर्ण होने के लिए 33% अंकों की आवश्यकता होती है, तो दो सौ इकतीस बाटा के कितना हो जाएगा, तैंतीस गुने के कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा। जो काटने के बाद मेरा आंसर निकल कर आएगा वो आंसर हो जाएगा। तो ग्यारह से काटेंगे, ग्यारह तिहाई तैंतीस हो जाएगा, ग्यारह से ए भी कट जाएगा, ग्यारह एकम ग्यारह दूना बाईस और एक हुआ ग्यारह एकम ग्यारह, फिर तीन से ही कट जाएगा कितने मत में, सात मत में कट जाएगा, सात दहिया के सात सौ गुने सात हो जाएगा सात सौ। तो हम लोगों का जो पूर्णांक है वो सात सौ निकल कर आया, ऑप्शन सी में है, तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों यह भी सवाल आपको एनटीपीसी 2021 में पूछा हुआ सवाल है। दोस्तों अब मैं उम्मीद करता हूं कि अब इस प्रकार के सवाल आपके एग्जाम में आएगा तो आपसे नहीं छूटेगा। ओके, मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं, तब तक के लिए टेक केयर दोस्तों एंड बाय।